Hello friends, welcome back. तो दोस्तों आजकल हम अपने इस चैनल पर बात कर रहे हैं एडोब InDesign CC के बारे में। और दोस्तों अब तक मैं अपने इस चैनल पर आप लोगों को एडोब InDesign CC में के बारे में काफ़ी कुछ बता चुका हूँ, जैसे कि इसका user interface, paragraph styles, character styles और टेबल स्टाइल्स और आपके ऑब्जेक्ट स्टाइल्स और भी बहुत कुछ मैं आपको इसमें अपने जो इस चैनल पर बता चुका हूँ। और आज का जो टॉपिक है दोस्तों वो है इमेजेस, कि हम InDesign में इमेजेस को किस प्रकार से प्लेस करते हैं, उन्हें कैसे मैनिपुलेट करते हैं और उन्हें हम किस प्रकार से बेहतर तरीके से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इसके अंदर आप जो इमेजेस हैं, सबसे पहले बात तो दोस्तों आप जान लीजिए कि जो जितनी भी इमेजेस हम इसमें इंपोर्ट करते हैं या प्लेस करते हैं एडोब InDesign में, तो वो सारी इमेजेस जो हैं यहाँ पर एक लिंक की तरह काम करती हैं। यानी कि मान लीजिए मैंने अपना एक ये फोल्डर बना हुआ है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे बहुत सारी इमेज रखी हुई है और इसमें कुछ फोटोशॉप फॉर्मेट में है, कुछ जेपीजी फॉर्मेट में है और बाकी और भी फॉर्मेट हो सकते हैं, जैसे कि आप पीएनजी भी यूज़ कर रहे हो, जो भी आप यूज इमेज यूज़ करना चाह रहे हो, पर डिपेंड करता है कि आपका पर्पज़ क्या है, कि आप उसको प्रिंट के लिए यूज़ कर रहे हो या वेब के लिए यूज़ कर रहे हो। यदि आप प्रिंट के लिए यूज़ कर रहे हो तो दोस्तों बेस्ट फॉर्मेट आपके पास फोटोशॉप फॉर्मेट है या जेपेज है, जेपीजी है, बट वो जो इमेजेस हैं वो आपके सी एम वाई के होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो एक तरीका तो जैसे कि मान लीजिए मुझे एक दो तीन चार पाँच छः पिक्चरें चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से मैंने जो लोकेशन जहाँ भी सेव कर रखी है मैं वहाँ पे क्लिक करता हूँ इन इमेजेस को और ड्रैग क्लिक एंड ड्रैग करते हैं कि आपको जहाँ चाहिए आप लाइए। एडोब इंडिया का डॉक्यूमेंट खुला हुआ है और यहाँ ला करके आप उनको वन बाय वन, सॉरी ये एक, आप सिर्फ इसको हर इमेज को जितनी बड़ी आप चाहते हैं प्लेस करना चाहते हैं आप उन्हें लाकर सिर्फ यहाँ पर प्लेस करते चले जाइए वन बाय वन। ठीक है दोस्तों, तो इससे क्या है कि आपका जो इमेज आपको यहाँ InDesign में इमेज आ तो गई, बट होता क्या है कि ये इमेज यहाँ हमारी आ, जो मेन इमेज है वो जहाँ हमने सिर्फ फाइल हमारी ओरिजिनल पिक्चर पड़ी होती हैं वो वहीं रहती हैं, सिर्फ वहाँ से उन इमेजेस का जो है वो एक लिंक क्रिएट कर देता है कि यहाँ से लिंक है और उस लिंक से जब भी आप Modify, आप जो ओरिजिनल पिक्चर है Modify करेंगे, एडिट करेंगे, तो वो पिक्चरें अपने आप InDesign में इंटीग्रेट हो जाती है। यानी दोस्तों ये बहुत ही बेहतरीन फीचर है कि आपकी इमेजेस जो हैं आप बाहर से भी काम कर रहे हैं, बंदा कोई और काम कर रहा है, कलरिंग आर्टिस्ट या फीचर जो भी आपका आ, आ, जो मेन बंदा इस पर काम कर रहा है, तो वो अपने पिक्चर पे अपने सिस्टम पे काम करता रहेगा, उन पिक्चरों को Modify करेगा, इन्हांस करेगा, सब कुछ करेगा। और आपकी जो जहाँ पे आपने उसको प्लेस किया हुआ है, जिस साइज़ में प्लेस किया हुआ है जिस इमेज को, वो उसी में मेंटेन रहते हुए आपकी पिक्चर यहाँ पे अपडेट हो जाती हैं। ठीक है दोस्तों, तो हमने और तो हमने यहाँ पे पिक्चरें इंपोर्ट किया है direct drag and place method से। और दूसरा तरीका होता है दोस्तों पिक्चर इंपोर्ट करने का, आप फाइल मेन्यू पे जाएं और यहाँ पे क्लिक करें प्लेस पे, यानी कंट्रोल प्लस डी। आप कंट्रोल प्लस डी प्रेस करेंगे तो आपके सामने जो है प्लेस का ऑप्शन खुल जाता है और इसमें आपके पास सारे ऑप्शन हैं कि आप कौन कौन सी फाइल्स को प्लेस कर सकते हैं। तो ऑलमोस्ट सभी जितने भी फाइल फॉर्मेट्स हैं ये लगभग सपोर्ट करता है। तो आप इसमें से कोई सी भी जो ऑप्शन है, जब भी आप चाहें तो ऑल फाइल्स पे क्लिक किया हुआ है तो आपको सारी फाइल शो कर रहा है। जो भी फाइल आपको चाहिए आप यहाँ पर इंपोर्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने अभी इंपोर्ट किया था, कंट्रोल सी करके मैंने वापस लोकेशन कॉपी कर लिया और यहाँ पेस्ट करता हूँ और सारी पिक्चर पिक्चर यहाँ आ गई। और हम मैं चाहता हूँ इसको इंपोर्ट करना तो मैं ओपन करूँगा और यहाँ पर एक ऑप्शन है शो इंपोर्ट ऑप्शन। यदि आपने इसको ऑन किया हुआ है तो आपके पास जो इसके बाकी के जो फीचर्स हैं वो ओपन करने के बाद वो यहाँ पे आपको डायलॉग बॉक्स दिखाएगा कि आप उसको किस फॉर्मेट में इंपोर्ट करना चाहते हैं। यदि कोई आपको लेयर ऑन ऑफ करना चाहते हैं, फोटोशॉप की फाइल है तो यहीं पर आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। और बाकी ऑप्शंस हैं इसके अंदर जो आप देख पा रहे हैं कि बट बेसिकली हम ये सब चीज़ ऑप्शंस यूज नहीं करते। जनरली जो पिक्चर्स हैं उनको हम इंपोर्ट कर लेते हैं, सिर्फ हम उनको यूज करते हैं जब इंपोर्ट करते हैं पीडीएफ फाइल तो हम इंपोर्ट ऑप्शंस को जनरली यूज करते हैं। अब दोस्तों यहाँ हुआ क्या है कि मैंने सिर्फ उसको क्लिक कर दिया है, तो क्लिक करने पर होता क्या है कि जो इमेज है, जितनी ही बड़ी इमेज होती है वो एक्चुअल साइज में यहाँ पर आ जाती है। जैसे कि मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, अभी यहाँ पर देखें कि इंपोर्ट क्लिक एंड ड्रैग करूँगा तो जो साइज मुझे चाहिए मैं यहाँ वो बना सकता हूँ, तो उस साइज में पिक्चर इंपोर्ट होगी। यदि मैंने सिर्फ ला के यहाँ पर क्लिक कर दिया और इसको मैंने एक फ्रेम नहीं बनाया तो जो भी पिक्चर का ओरिजिनल साइज होगा वो यहाँ पर आ जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो आपको नोट करने लायक है कि आप पिक्चर को किसी भी पिक्चर को आप इंपोर्ट कर रहे हैं, यहाँ से किसी भी पिक्चर को मान लीजिए मैं इसको दोबारा इंपोर्ट करता हूँ, चाहे ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर रहा हूँ, यदि मैंने सीधे सीधे इसको इसकी पिक्चर यहाँ इंपोर्ट हुई पड़ी है, मैंने क्लिक कर दिया तो जो इसका ओरिजिनल साइज है चाहे जितना बड़ा भी हो वो अपने आप यहाँ पे आ जाएगा। और उसके बाद हमें इमेज को छोटा या बड़ा करना होता है। तो अब हम इमेज को छोटा या बड़ा कैसे करते हैं मैं आपको ये बताता हूँ, ठीक है। तो अब ये इमेज बहुत बड़ी है और ये इमेज बहुत छोटी है, तो करना क्या है दोस्तों, आपने जो पॉइंटर टूल लिया हुआ है आपने इस पर सिर्फ उसी पर क्लिक किए हुए आप कंट्रोल प्रेस करेंगे, तो कंट्रोल जैसे प्रेस करते हैं तो ये जो इमेज है आपकी अनप्रोपोर्शनली जो है इसका अनप्रोपोर्शनल मेंटेन नहीं रहता, आप इसको बड़ी कर सकते हैं जहाँ तक भी आप इसको खींचना चाहते हैं, जितना भी आप इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, मैंने क्लिक किया तो ये उतनी हो जाती है। लेकिन यदि आपने कंट्रोल और शिफ्ट प्रेस कर लिया और फिर इसको आप यहाँ से ड्रैग कर रहे हैं तो आपकी जो इमेज का प्रोपोर्शन है वो मेंटेन रहता है, ठीक है दोस्तों। तो आप यदि आपकी इमेज है या आप जो आपको ड्रैग एंड ड्रॉप बड़ा छोटा करना चाहते हैं तो सिर्फ कॉर्नर्स पकड़ने हैं, और यदि आप हाइट बढ़ाना चाहते हैं तो आप हाइट में भी दबाए पकड़ के सीधे सीधे बड़ा करेंगे। लेकिन यदि आपने कंट्रोल नहीं दबाया, जैसे कि मैंने अभी कंट्रोल नहीं दबाया है, तो ये आपकी इमेज बड़ी नहीं होगी, ये सिर्फ आपकी जो फ्रेम है, कंटेनर है जिस इमेज का, सिर्फ वो बड़ा होगा।
ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर बहुत डिफरेंस है कि आपको इमेज को यदि अंदर का पार्ट को छोटा या बड़ा करना है तो आपको कंट्रोल दबाना ही पड़ेगा। ठीक है, कंट्रोल दबाएंगे तो आपकी इमेज है वो अनप्रोपोर्शनल छोटी बड़ी होगी, कंट्रोल शिफ्ट दबाएंगे तो प्रोपोर्शन में छोटी बड़ी होगी। एंड विदाउट कंट्रोल दबा के आप यूज़ करेंगे तो मान लो मैं शिफ्ट दबा रखा है और मैंने कंट्रोल नहीं दबाया है तो सिर्फ मेरा जो फ्रेम है वो छोटा या बड़ा होगा, न कि इमेज, यानी कि जिसके अंदर हमारी इमेज प्लेस की हुई है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हमारी एक चीज़ क्या मैंने बताया आपको कि इमेज को छोटा या बड़ा किस प्रकार से करते हैं। अब आते हैं हम इसके अंदर दूसरे मेथड पे कि इमेज को हम InDesign के अंदर क्रॉप कैसे कर सकते हैं। मान लीजिए कि मुझे ये इमेज है, मुझे ये इतना बड़ा बैकग्राउंड नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ जो लड़के घूम रहे हैं यहाँ पे, जो जा रहे हैं, खड़े हैं रास्ते में, मुझे सिर्फ उन लड़कों को चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, तो सिर्फ मैं इमेज पे क्लिक करूँगा, कोई कंट्रोल नहीं, कोई शिफ्ट नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ मैंने इसको पकड़ा, यहाँ रखा, इसको पकड़ा, यहाँ रखा, यानी कि आप जो है फ्रेम को बस क्लिक करिए और छोटा कर दीजिए। तो इससे क्या होगा कि जो पिक्चर का जो बाकी एरिया है वो सिर्फ हाइड होता है, हमारी पिक्चर जो होती है वो इसके अंदर छुप जाती है, मतलब वो मेंटेन रहती है, बट सिर्फ जो फ्रेम है, जिस फ्रेम के जो कंटेनर है वो छोटा या बड़ा हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ एक पॉइंट ये आ गया। अब तीसरा पॉइंट ये है क्या इसके अंदर कि यदि मान लीजिए कि हमने इमेज को थोड़ा सा मूव करना है, मान लीजिए कि मैंने ये फ्रेम बनाया यहाँ पे और मुझे सिर्फ मुझे फ्रेम, फ्रेम छोटा बड़ा नहीं करना है, मुझे इतना बड़ा फ्रेम चाहिए, बट चूंकि क्या है कि ये इमेज इधर स्पेस कम है, इधर स्पेस ज़्यादा है, तो मुझे इसको सेंटर करना है। तो क्या करना है, तो एक तरीका दोस्तों की है कि आप इस पर इमेज को, तरीका क्या है कि आप इस पर डबल क्लिक करिए इमेज पे, आपके पास यही टूल है, डबल क्लिक जैसे ही करेंगे तो आपकी जो इसके अंदर इमेज है, जो एक्चुअल इमेज की बाउंड्री है, आपको वो शो करेगा। अब आप इसके, अब जो है आप इनसाइड द कंटेनर है, यानी कि जो आपके कंटेंट है इमेज जो आपका कंटेनर था, और अब जो आपने सेलेक्ट किया हुआ है वो उसका कंटेंट, यानी वो कंटेंट सेलेक्टेड है। अब आप चाहें तो माउस के जैसे आप कंटेंट सेलेक्टेड, तो आप देखें आपका जो कर्सर है वो हाथ में बदल जाता है, यानी अब हाथ के द्वारा आप इसको ड्रैग एंड मूव कर सकते हैं जहां भी आप चाहते हैं, या आप अपने कीबोर्ड पे कर्सर पे जो भी आपकी एरो की है अप एंड डाउन की, आप उनका प्रयोग करके भी इसको जो है इमेज को Left साइड अप डाउन जहां भी आप चाहते हैं मूव कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये तीन पॉइंट हो गए। अब एक पॉइंट मैं आपको और बताने वाला हूँ कि हमने इमेज प्लेस कर लिया, सब कुछ कर लिया, इमेज छोटा बड़ा कर लिया, कट कर लिया। मान लीजिए कि अब मुझे इस इमेज में आ, जो हमारा फ्रेम बना हुआ है, मुझे ये जो पिक्चर है मुझे इस दूसरे फ्रेम में चाहिए, मुझे उस फ्रेम में नहीं चाहिए। तो InDesign के अंदर इसका भी बहुत ही सिंपल, बहुत ही अच्छा तरीका है कि आपने इमेज पे क्या करना है, क्लिक करना है।
आपने दोस्तों इस फ्रेम पे क्लिक नहीं करना है। यदि आपने इस फ्रेम पे क्लिक किया और कट पेस्ट करेंगे तो ये पूरा का पूरा की आपकी जो इमेज है, मैं आपको बताता हूँ क्या होगा। मैंने इसको कंट्रोल एक्स किया यहाँ से, तो ये पूरा फ्रेम गायब हो गया। और मैंने क्या किया, लाके इसको अब करते हैं यहाँ पे कमांड एक है InDesign के अंदर, बहुत ही बेहतरीन कमांड है, पेस्ट इनटू। आपने इसमें क्या करना है, पेस्ट इनटू यानी कंट्रोल ऑल्ट और वी कमांड है इसकी, कंट्रोल ऑल्ट और वी। हमने इसके अंदर प्रेस किया तो ये देखिए अब क्या है कि इमेज हमारी तो काफ़ी बड़ी थी, लेकिन यहाँ पर कंटेनर में आकर के छोटी हो गई। अब मैं यहाँ पर डबल क्लिक करूँगा इमेज के ऊपर, ये देखिए तो इसने जो मेन इमेज है उसने उसको नहीं पकड़ा, बल्कि क्या किया इसने कि जो हमारा इमेज के अंदर यानी जितनी लेयर्स बनी होगी कि, कि कौन सा ऑब्जेक्ट किसके अंदर है, फिर किसके अंदर है, फिर किसके अंदर है, ऐसा करते हुए उस लेवल तक जाएगा। अब ये दोबारा डबल क्लिक करूँगा तब फिर ये इमेज हाथ में आएगी। तो बेहतर है कि आप पहली बार में यदि आपने इस तरह के कंटेनर फ्रेम यूज करने हैं तो आप एक ही बार में कंट्रोल एक्स करिए। अब चूंकि इसके अंदर एक ऑब्जेक्ट और है, अब हम इसमें पेस्ट करेंगे तो जो पुराना ऑब्जेक्ट है ऑलरेडी वो हट जाएगा और जो हमने अभी कट यहाँ से इमेज जो कट किया है इसके अंदर वो प्लेस जाएगी। कमांड लगा रहा हूँ कंट्रोल ऑल्ट और वी, पेस्ट कर रहा हूँ। ये देखिए जो एक्चुअल इमेज है वो यहाँ पर आ गई। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद क्या है, अब अब इसको इमेज छोटी करना है तो मैं कंट्रोल और शिफ्ट दबाता हूँ, छोटा कर देता हूँ यहाँ पे, ये हो गया। ठीक है, अब एक तरीका दोस्तों ये है। अब एक तरीका और क्या है कि आप इमेज को सीधे सीधे पकड़िए, जो भी इमेज आपकी है, यहाँ हमारी ये इमेज है और मैंने क्या किया यहाँ पर ये लॉक्ड है, मैंने किया 10% छोटा इमेज हो जाए मेरी, सीधे एक कमांड के साथ हमने क्लिक किया, ये देखिए हम यहाँ से भी इमेज का प्रोपोर्शन एक झटके में छोटा या बड़ा कर सकते हैं और इजीली कर सकते हैं कि इसमें आपको बार बार उसको छोटा एंड ड्रैग एंड ड्रॉप करने की ज़रूरत नहीं है। बट दोस्तों इसमें एक एरर और भी, यदि मान लीजिए क्या है कि आपने इमेज इंपोर्ट किया और जो आपका इमेज मान लीजिए मैंने यहाँ रख दिया, अब यदि मैं इमेज को छोटा या बड़ा करूँगा इस कमांड के द्वारा तो इमेज मेरी छोटी या बड़ी नहीं होगी, क्योंकि ये एरर दे देगा, क्योंकि जो मेरी इमेज है छोटी करेगा तो वो उसको एज ए सेंटर पॉइंट मानेगा यहाँ पे, और मेरा पेज जो है सिर्फ इतना बड़ा है, तो जब तक मेरा पेज पूरा पेज, पेज के सेंटर में नहीं होगा मेरी इमेज 10% छोटी नहीं होगी। इस तो आप इस एरर का भी ध्यान रखेंगे कि इस एरर को कैसे रिजॉल्व किया जाए। ठीक है, अब हम और एक पॉइंट और मैं आपको बता दूं यहाँ कि यदि मान लीजिए ये पिक्चर है मेरी, अब ये बॉर्डर देख रहे हैं आप काफ़ी दूर है, ये सेंटर में भी नहीं है, तो मैं चाहता हूँ कि ये फ्रेम मेरा मेंटेन रहे और मेरी पिक्चर जो है इसके बिल्कुल सेंटर में आ जाए। ठीक है दोस्तों, तो अब एक तरीका क्या है कि आपने इमेज पे क्लिक किया, जैसे आप इमेज पे क्लिक करेंगे आप देखेंगे कि यहाँ पे जो टूल बार्स हैं वो कुछ चेंज हो जाते हैं, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। तो इसके अंदर क्या है, पहला देखिए ऑप्शन है फिल फ्रेम प्रोपोर्शनली, आपने क्लिक किया, ये देखिए तो जो भी आपकी इमेज है वो पूरे के पूरे फ्रेम में फिट हो जाती है।
प्रोपोर्शनली, क्योंकि इसमें प्रोपोर्शनल मतलब क्या है कि जो भी आपकी हाइट और जो भी मैक्सिमम विड्थ लेगा, जो इमेज एक्स्ट्रा होगी वो क्रॉप हो जाएगी यानी हाइड हो जाएगी और हमारी इमेज किसी भी एक वैल्यू के एक्सटेंट तक पूरी हो जाएगी। ठीक है, दूसरा ऑप्शन है इसके अंदर कि फिल कंटेंट प्रोपोर्शनली। ठीक है, पहला क्या था फिल फ्रेम और दूसरा है फिल कंटेंट, यानी कि अब मैं क्लिक करता हूं तो जो मेरा फ्रेम है उसके साथ जो है एक्स्ट्रा बाहर नहीं जाएगा, सिर्फ जो इमेज जितनी मैक्सिमम एक्सटेंस हो सकती है सिर्फ उतनी होगी और ये उसको फिल कर देगा। थर्ड ऑप्शन देखिए, इसमें क्या है फिल कंटेंट टू फ्रेम। अब ये है कि ये अनप्रोपोर्शनल है, यानी इस पर क्लिक करेंगे तो चाहे जो भी इमेज छोटी या बड़ी हो व्हाटएवर हो, लेकिन जो हमारा कंटेंट है, कंटेनर है, कंटेंट उस कंटेनर के अकॉर्डिंग पूरा तरह फिल हो जाएगा। ठीक है, चौथी कमांड है कि फिल फ्रेम टू कंटेंट, यानी अब क्या है कि ये है वो कमांड जो कई बार हम यूज करते हैं कि हम चाहते हैं जो फ्रेम है वो छोटा हो जाए अकॉर्डिंग टू पिक्चर, तो ये अपने आप ही उसके अकॉर्डिंग आ जाता है। जैसे कि मान लीजिए हमने नई पिक्चर डायरेक्ट InDesign के अंदर इंपोर्ट की हो। ठीक है, अब एक कमांड और इसमें बचती है कि हम इसको जो कह रहे थे कि हम इसको सेंटर करना चाहते हैं, तो जो लास्ट वाली कमांड है वो है सेंटर कंटेंट। क्लिक करिए, इमेज अपने आप ही इस फ्रेम के सेंटर में आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो ये मैंने आपको जो इमेज है कि हम इमेज को InDesign के अंदर किस प्रकार से मैनिपुलेट करते हैं, किस प्रकार से इंपोर्ट करते हैं और किस प्रकार से इसको ऐड करते हैं, इसके बारे में मैंने बताया। अब मैं आपको मेरी जो नेक्स्ट वीडियो होगी मैं उसमें आपको कुछ फ़ोटोशॉप फाइल्स के वो इंपोर्ट करके दिखाऊंगा और उसको हम किस प्रकार से एडिट करते हैं, किस प्रकार से उसको यूज किया जाता है, मैं भी इसके बारे में आपको अपनी जो नेक्स्ट वीडियो है उसमें बताऊंगा। तो मिलते हैं आपसे अपने अगली वीडियो में इमेजेस के बारे में कुछ ही कुछ और नए कॉन्सेप्ट के साथ। ठीक है दोस्तों, बाय बाय, धन्यवाद।